Good morning, welcome back to my another blog. मैं सतीश कजान स्वागत करता हूं आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल Kedarnath Valley में। तो दोस्तों, आज मंडे से वापस से मेरी डे शिफ्ट चालू हो गई है। कल संडे को हमारी शिफ्ट चेंज थी, पंद्रह दिन की नाइट ड्यूटी ख़त्म हो चुकी है और अभी आज से डे ड्यूटी चालू हो गई है। तो अभी थोड़ी देर में मैं टनल के अंदर जाऊंगा तो आप लोगों को दिखाऊंगा कितनी प्रोग्रेस हो गई है और करंट में परसेंटेज के हिसाब से भी बता दूंगा आप लोगों को कि टोटल कितना एक्सकेवेशन हो गया है हमारा परसेंटेज में और कितना बैलेंस रह गया है और गैंट्री लाइनिंग जो हुई है कितना परसेंटेज कंप्लीट हुई है और कितना बैलेंस रह गया है। तो चलिए आप लोगों को ले जाता हूँ मैं टनल के अंदर और दिखाता हूँ टनल में क्या-क्या काम चल रहा है करंट में।
तो ये हम लोग पहुंच चुके हैं फायर फाइटिंग वाले जोन में। पिछली वीडियो में मैंने दिखाया था कि एक ही गैंट्री हुई थी उस टाइम पे फायर फाइटिंग वाले एरिया में, सिर्फ यानी कि 12 मीटर। आज देख रहा हूँ मैं दो गैंट्री हो चुकी है, यानी कि 24 मीटर लाइनिंग कंप्लीट हो चुका है M T three fire fighting section में। और ये देख सकते हैं आप, फिनिशिंग देख सकते हैं आप लाइनिंग की। और यहाँ से आगे ये M T three main tunnel है जहाँ बाद में लाइनिंग होगा। तो चलिए यहाँ से निकलने के बाद हम लोग चलते हैं एम टी थ्री के फेस में। तो ये हम लोग पहुंच चुके हैं एम टी थ्री के फेस में, ठीक है। और ये सामने देख सकते हैं आप, यहाँ पे वायर मैश भी लगा हुआ है और ये ऊपर फर्स्ट लेयर वायर मैश है और ये बॉटम में आपने देखा होगा ये सामने ये सेकंड लेयर वायर मैश है और इसके बाहर से फाइनल शॉर्टकट भी हो चुका है। तो ऊपर अभी second layer wire mesh install करना है। और ये देख सकते हैं ये पूरा हमारा ये एस डी ए है और इस एस डी ए की अभी यहाँ पे ग्राउटिंग प्रिपरेशन चल रही है। पीछे मैं दिखा दूंगा आप लोगों को मशीन में। और ये, ये जो पाइप है ये ग्राउट पाइप है, इस पाइप के थ्रू ही ग्राउट आएगा। ये पीछे मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को, सामने प्रिपरेशन चल रही है अभी ग्राउटिंग की। ये देखो ग्राउटिंग पंप लगा हुआ है और यहाँ पे हमारी टीम अभी उसमें सीमेंट फिल कर रही है। ये देखो ये बिल्कुल ड्राई सीमेंट है, इसके अंदर ड्राई सीमेंट को डाल दिया जाता है और यहीं से आगे ये पाइप के थ्रू आगे जाता है मिक्स होके। यहीं नीचे एक वाटर टैंक होता है, इसमें पानी भी साथ में मिक्स किया जाता है और ये लिक्विड फॉर्म में यहाँ से आगे बढ़ता है। इस पाइप के थ्रू लिक्विड फॉर्म में ही आगे जाता है ग्राउट और एसडीए को ग्राउट करते हैं। ये देख सकते हैं ये पाइप आगे जा रहा है। मैं पूरा दिखा देता हूँ आप लोगों को किस तरीके से ग्राउट करते हैं। ये देखिए यहाँ से अभी स्टार्ट नहीं किया है ग्राउट करना, अभी सबसे पहले स्लम्प एक बार पास करेंगे कि जो पाइप है वो चौक तो नहीं है। तो इस पूरे एसडीए में ग्राउटिंग करेंगे। पहले एसडीए को इंस्टॉल किया जाता है, उसके बाद ग्राउट किया जाता है। और एसएन में उल्टा होता है, एसएन में पहले ग्राउट किया जाता है, उसके बाद एसएन को इंस्टॉल किया जाता है। तो ये देख सकते हैं एक और सीमेंट का बोरी इसमें डाल रहे हैं अभी।
और मैं दिखाऊंगा आपको, ये देखिए, ये सामने ये पानी का पाइप है, इस पानी के, इस पाइप के थ्रू पानी इसमें आएगा टैंक और ये इसके थ्रू आगे जाएगा पूरा इस पाइप के थ्रू। तो चलिए अब शुरू होने वाला है यहाँ पे ग्राउट। एक बार दिखा देता हूँ मैं किस तरीके से ग्राउट करते हैं एस एन में, ऊपर फेस में, सॉरी एस डी ए में किस तरीके से ग्राउट करते हैं ये मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। एस एन में भी इसी तरीके से करते हैं, लेकिन अभी जो करंट में जो ग्राउटिंग हो रही है वो एस डी ए में ही हो रही है। ये देखो, ये यहाँ पे टेली हैंडर के बकेट में चढ़ गए हैं ये दोनों अपनी टीम मेंबर, और ये ऊपर ये अभी एक ग्राउट को पास कर रहे हैं। देखो ये सही पोजीशन पे जाएंगे, जिस पोजीशन पे इनको ग्राउट करना है उस पोजीशन पे मूव कर रहे हैं टेली हैंडर के बकेट को। और ये पहुंच चुके हैं क्राउन में, क्राउन से ही स्टार्ट कर रहे हैं, ये देख सकते हैं। उसमें सबसे पहले कपलर लगा देंगे और कपलर के साथ फिर पाइप को अटैच करना पड़ता है। ये देखिए, जूम करके दिखा देता हूँ मैं आपको अभी। ये देखिए ग्राउट पास हो रहा है, यानी कि जो पाइप है वो फुल ग्राउट पास हो रहा है, उसमें कोई वो नहीं है, उसमें कोई चोक नहीं हो रखा है, यानी कि बंद नहीं हो रखा है, कंक्रीट जमा नहीं है। और इसको ये कपलर फिट कर दिया है और उसके बाद उसको लगा देंगे और किसी कपड़े के लिए, कट्टे के ज़रिए, बोरे के ज़रिए उसको टाइट से पकड़ देंगे। जब तक कि ग्राउट बाहर नहीं आता तब तक उसमें ग्राउट फिल कर देते हैं। और इसी तरीके से सारे एस डी ए, दो लाइन एस डी ए है, इस पूरे एस डी ए की इसी तरीके से ग्राउटिंग करते हैं। वन बाय वन पूरे फेस में ग्राउटिंग करेंगे एस डी ए की। ये देखिए, और यहीं से, यहीं से इसको ऑपरेट किया जाता है। जो इसका ऑपरेटर होगा वो यहीं से ऑपरेटर करेगा। सामने से आवाज़ लगा देते हैं जब ऑन करना होता है, और जब ऑफ़ करना होता है तब भी वो लोग आवाज़ लगा देते हैं और यहीं से ऑपरेट किया जाता है ग्राउटिंग के लिए। ये देखिए, ये धीरे धीरे सीमेंट को डालते रहते हैं इसमें। अब यहाँ से हम लोग निकल रहे हैं ई टी टू की टनल में। ये जो देखिए, ये ई टी टू की टनल है और हम लोग ई टी टू में जा रहे हैं। ये वाला जो एरिया है यहाँ अभी वाटर प्रूफिंग और जियो टेक्सटाइल नहीं हुआ है इंस्टॉल। तो ये पहुंच चुके हैं हम E T three, E T two के फेस में। ये देखिए पूरा वाटर प्रूफ मेम्ब्रेन इंस्टॉल हो गया है यहाँ पे, और सामने गैंट्री आ चुकी है, यानी कि इस पोर्शन में गैंट्री आना अभी बाकी है। ये देख सकते हैं आप लोग, जो पिछला जो गैंट्री ख़त्म हुआ है उसके बाद नया गैंट्री का सेटअप चल रहा है यहाँ पे। ये बल्क हेड लगा रहे हैं, जो जो लकड़ी के गुटके हैं ये बल्क हेड है। इसको क्या करेंगे, पूरी गैंट्री के सराउंडिंग में लगाएंगे बाहर से।
ये लकड़ी के गुटके जो दिख रहे हैं, ये देखिए, ये पूरा यहाँ से पूरा सराउंडिंग में लकड़ी के गुटके लगाए जाएंगे, जिसको कि हम बल्क हेड कहते हैं। इस बल्क हेड लगाने का मेन रीजन जो होता है, जिससे कि कंक्रीट इधर ना आए, 12 मीटर से बाहर पैच में ना आए, यानी कि जो सरिया वाला पोर्शन है, जो ओवर रीइंफोर्समेंट वाला पोर्शन दिख रहा है आपको इधर, जहाँ सरिया दिख रहा है आपको, इसमें लीकेज ना हो कंक्रीट का, ताकि वो अपने 12 मीटर के एरिया में ही रहे। और वापस हम लोग जब आते हैं अंदर वाले सेक्शन में, तो यहाँ पे ये देखो क्योरिंग कंपाउंड यूज कर रहे हैं। ये क्या करता है कि जो वॉइड्स होते हैं लाइनिंग के बाद, उन वॉइड्स को फिल करता है ये क्योरिंग कंपाउंड। ये टनल लाइनिंग की क्वालिटी को बढ़ाता है। और ये हो रहा है एमटी के सेक्शन में, एम टी टू के सेक्शन में। ये देखिए इतना हुआ है पूरा जो एमटी का गैंट्री है। और ये देखिए आप लोग, ये है ले बाई सेक्शन, यहाँ से यहाँ तक जहाँ लेजर जा रही है। और ये लेफ्ट साइड में सीपी है, ये वाला पोर्शन, ये सीपी जा रहा है मेन टनल में, अंदर सामने जो वैन खड़ी है। और यहाँ राइट हैंड साइड में इलेक्ट्रिकल रूम है। ये इलेक्ट्रिकल रूम का जो टोटल डेप्थ है, यानी कि जो लेंथ है इसकी, वो 30 मीटर है। और इलेक्ट्रिकल रूम में इक्विपमेंट रखे जाएंगे, इलेक्ट्रिकल के जितने भी इक्विपमेंट होंगे, मशीनें होंगी, वो यहाँ रखी जाएंगी। और इसके लिए भी अभी गैंट्री वापस से बनानी है, वापस से इंस्टॉल करनी है, तब जाके वहाँ पे गैंट्री होगी। और ले बाय सेक्शन में भी बाद में ही गैंट्री करेंगे, पहले जो मेन टनल है और ईटी है उसमें लाइनिंग कर रहे हैं। आप लोगों की जानकारी के लिए मैं बता दूं, जो मेन टनल में जो गैंट्री हुई है अभी तक हमारी स्टार्टिंग से लेके अब तक, वो टोटल 145 गैंट्री हो चुकी है, यानी कि 18% कंप्लीट हो चुका है मेन टनल में। और जो एस्केप टनल है वहाँ पे हमारी 183 गैंट्री कंप्लीट हो चुकी है, यानी कि 22% लाइनिंग कंप्लीट हो चुका है हमारा एस्केप टनल में। और अब हम पहुंच चुके हैं एम टी टू के उस फेस में, जहां पे अभी ना हमारा वाटर प्रूफ मेम्ब्रेन इंस्टॉल हुआ है, ना ही जियो टेक्सटाइल। और यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये वाटर प्रूफ मेम्ब्रेन को ही अनलोडिंग किया जा रहा है, डंपर में बाहर से लाया गया है और टेली हैंडर के ज़रिए इसे एक साइड में रखा जा रहा है और इसको भी पूरा सराउंडिंग में इंस्टॉल किया जाएगा आने वाले टाइम में, क्योंकि अभी यहाँ पे आया नहीं है, क्योंकि एम टी का जो फेस है वो बड़ा है और इसलिए थोड़ा ई टी के फेस से थोड़ा स्लो यहाँ पे प्रोग्रेस है लाइनिंग की। यहाँ से आगे वाले अब, अब यहाँ से हम आगे फेस में पहुँच चुके हैं, एम टी के उस फेस में पहुँच चुके हैं जहाँ पे हमारा गैंट्री लाइनिंग अभी चल रहा है करंट में।
ये यहाँ भी किकर की तैयारी चल रही है।
ये राइट हैंड साइड में ये किकर, ये यहाँ पे किकर इंस्टॉल हो रहा है, किकर का कंक्रीट यहाँ पे इंस्टॉल होगा। और ये वाटर प्रूफ मेम्ब्रेन तो पूरा यहाँ भी इंस्टॉल हो चुका है। ये देखिए, ये किकर बीम यहाँ पे बन रहा है। यहाँ से थोड़ा अंदर फेस की तरफ चलते हैं, यानी जहाँ ये सामने ये हमारी गैंट्री हो चुकी है कंप्लीट।
ये सामने एम टी की गैंट्री है। वर्किंग चल रहा
और आगे दिखा देता हूँ कि जब गैंट्री कंप्लीट होती है तो उसे डिसेंटरिंग कैसे करते हैं।
तो यहाँ नीचे क्लीनिंग का वर्क चला हुआ है और अगले गैंट्री शो होना है।
चलिए आगे मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। देखिए अभी यहाँ पे हथौड़ी के द्वारा क्लीनिंग भी चल रही है पूरी।
ये जो अगले गैंट्री में।
ये देख सकते हैं ये नीचे बॉटम में क्लीनिंग भी साथ साथ में होती रहती है। तो ये है हमारा एमटी का फेस। ये देखिए ईटी के फेस से थोड़ा बड़ा लग रहा है, देख सकते हैं आप लोग। और अब मैं दिखाता हूँ आपको कि कैसे गैंट्री कंप्लीट होने के बाद वो जो सेटरिंग टाइम कंप्लीट हो जाता है ना, उसके बाद उसको कैसे हम लोग डिसेटरिंग करते हैं। ये देखिए, ये सामने लेजर दिख रही होगी आपको, ये स्पेस छोड़ रखा है, जो लाइनिंग है वहाँ से गैंट्री का स्पेस छोड़ रखा है, यानी इसको रिलीज़ कर दिया गया है। सेटरिंग टाइम कंप्लीट होने के बाद रिलीज़ कर दिया गया है और रिलीज़ करने के बाद इसके जितने भी बल्क हेड होंगे वो सारे ओपन कर दिए जाएंगे। जो जैसे बल्क हेड ईटी में लग रहे थे वो सारे बल्क हेड ओपन करके फिर इसको गैंट्री को क्लीन करके आगे नेक्स्ट 12 मीटर वाले पैच में शिफ्ट कर दिया जाएगा गैंट्री को इस रेल लाइन के थ्रू, जो कि इसमें नीचे रेल लाइन में व्हील लगे होते हैं गैंट्री में और व्हील के जरिए इसको मूव किया जाता है।
तो चलिए टनल से विजिट करने के बाद करीब साढ़े ग्यारह बजे हम लोग बाहर पहुँचे हैं। सवा नौ बजे टनल के अंदर गए थे, तो करीब दो ढाई घंटे टनल में बिताए हम लोगों ने। तो अभी बाहर आ चुका हूँ, तो वक्त हो चुका है आप लोगों से विदा लेने का। तो आज की वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। जल्द मिलते हैं आप लोगों के साथ एक नए ब्लॉग के साथ। अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और जो लोग चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपसे जल्द ही। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।